मेरा नाम है Priyanka, आप देख रहे हैं it's simple और ये वीडियो HOME SCIENCE CLASS 11 के लिए है। इस वीडियो में हम HOME SCIENCE के Chapter-WISE important questions के बारे में बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से मेरा ये मतलब नहीं है कि यही क्वेश्चंस एग्जाम में आएंगे, हो सकता है इनकी फॉर्म चेंज हो जाए या फिर ये भी हो सकता है कि ये क्वेश्चंस ना आए। इन क्वेश्चंस को इंपॉर्टेंट बताने का रीज़न ये है कि इन क्वेश्चंस के बाकी क्वेश्चंस के कंपैरिजन में एग्जाम में आने के चांसेस थोड़े ज़्यादा हैं, इसीलिए इन्हें इंपॉर्टेंट बताया है। ओके, स्टार्ट करते हैं भाग एक इकाई एक से। अध्याय दो में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है पेज नंबर ट्वेंटी पे जैविक और शारीरिक परिवर्तन पे। अध्याय तीन में जो आरडीए पे क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आरडीए पे मोस्टली जो भी HOME SCIENCE के एग्जाम्स होते हैं सब में आरडीए पे एक ना एक क्वेश्चन आता ही आता है, तो आरडीए को ज़रूर करके जाना। आरडीए को बुक में आपकी ऐसे एक्सप्लेन कर रखा है कि आरडीए इज इक्वल्स टू आवश्यकता प्लस अतिरिक्त सुरक्षा मात्रा। That is कि आरडीए होता है requirement plus safety margin. Requirement का मतलब है कि बॉडी की जो बेसिक नीड्स होती हैं वो वाली, और साथ में सेफ्टी मार्जिन भी इंक्लूड किया जाएगा आरडीए में। सेफ्टी मार्जिन में दो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं। पहला होता है periods of low intake, that is period of leanness, and दूसरा cooking losses. Okay, so next important question देखते हैं। अध्याय चार में पेज 52 पे प्रबंध प्रक्रिया, अध्याय पांच में पहला गुणधर्म और दूसरा 5.6 वस्त्र परिष्करण, पेज 65 पे है। फिर अध्याय छह में संचार माध्यमों के कार्य, पेज 84 पे। अध्याय सात में आप अपनी बात या प्रस्तुतिकरण को प्रभावशाली कैसे बना सकते हैं, ये वाला क्वेश्चन पेज नंबर 97 पे है। अध्याय 8 में वैश्वीकरण, पेज 102 लास्ट लाइन। ओके, अब भाग एक इकाई दो में देखते हैं। अध्याय 9 में जो क सेक्शन है उसमें पेज नंबर 116 में संप्रेषण, बातचीत की चार शैलियां लास्ट पैरा से दिया हुआ है। ख पार्ट में पेज नंबर 125 पे जो डिफाइंस दी हुई हैं उन्हें अच्छे से पढ़ लेना। फिर पेज नंबर 124 पे है अध्यापकों का प्रभाव। फिर ग पार्ट में पेज नंबर 133 पे मीडिया और समाज, इसको अच्छे से पढ़ लेना। अध्याय 10 में क पार्ट पेज 144 में ब्लू बॉक्स जो दिया है वो अच्छे से कर लेना। पेज 145 पे कुपोषण के बारे में आ सकता है। ख पार्ट में पेज नंबर 156 पे कार्य, कार्यकर्ता और कार्यस्थल, इन तीनों की ही डिफाइंस अच्छे से याद कर लेना और साथ ही साथ इनके बीच का संबंध पता होना चाहिए, ठीक है। फिर ग पार्ट में पेज नंबर 171 पे समय प्रबंधन की स्थितियां, ठीक है। फिर घ पार्ट में पेज नंबर 190 पे ग्रामीण रोजगार उत्पादन तथा अन्य योजनाएं।
ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस क्वेश्चन के आने के चांसेस पूरी इकाई टू में सबसे ज़्यादा हैं, क्योंकि जितनी भी योजनाएं होती हैं, कि जितनी भी स्कीम्स बनाई होती हैं गवर्नमेंट ने, वो सारी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं और HOME SCIENCE के पेपर में तो यूजुअली आती ही आती हैं, एक ना एक तो आती ही आती है, तो ये बहुत अच्छे से करके जाना। ओके, फिर ड पार्ट में पूरा चैप्टर ही इंपॉर्टेंट है, इन द सेंस कि कुछ भी आ सकता है इस चैप्टर में से, तो इसमें ऐसे मैं स्पेसिफाई नहीं कर सकती कि ये याद करके जाओ। ओके, अब देखते हैं भाग दो इकाई तीन। अब यहाँ से तुम्हारी नेक्स्ट बुक स्टार्ट हो रही है, ठीक है। अध्याय ग्यारह में विकास के क्षेत्र, पेज नंबर 229, इसमें सारे कर लेना अच्छे से। पेज नंबर 233 में शारीरिक तथा क्रियात्मक विकास, पेज नंबर 235 पे ब्लू बॉक्स इंपॉर्टेंट है, कर लेना। अध्याय 12 में पेज नंबर 256 पे स्तनपान के लाभ, पेज नंबर 263 पे विद्यालय पूर्व बच्चों के लिए संतुलित भोजन की योजना बनाना, पेज नंबर 267 पे लास्ट स्टैंजा से स्टार्ट हो रहा है विद्यालय जाने वाले बच्चों के लिए आहार योजना। अध्याय तेरह पेज नंबर 275 प्रथम छह वर्षों का महत्व, फिर ई सी सी ई, इसके बारे में तुम्हें सब कुछ पता होना चाहिए, ये एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, फिर अध्याय चौदह में पेज नंबर 306 पे विशेष आवश्यकताओं वाले बच्चों के लिए कपड़े। ओके, ये कर लेना। अब देखते हैं भाग दो इकाई चार में कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। अध्याय पंद्रह में बी एम आई यूजुअली आता है इस पे क्वेश्चन, पेज नंबर 315 पे ब्लू बॉक्स है वो कर लेना। पेज नंबर 321 पे दबाव से जूझने की सरल तकनीकें, ठीक है। अध्याय 16 में पारिवारिक आय के प्रकार, इसमें तुम्हारी money income, real income, indirect income, direct income, ये सारी चीजें आ जाएंगी। ओके, पेज नंबर 336 पे फोर सीज के बारे में दिया हुआ है, वो कर लेना। पेज नंबर 333 पे विवेकपूर्ण निवेशों में अंतर्निहित सिद्धांत। फिर अध्याय 17, पूरा अध्याय ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये अध्याय 17 इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मैं तुम्हें ये रिकमेंड करूंगी, सजेस्ट करूंगी कि जैसे ही अगर तुमने अभी इस भाग दो इकाई चार का कुछ याद ना किया हो तो सबसे पहले तुम अध्याय 17 से ही स्टार्ट करना, क्योंकि इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं जो कि एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। लेबल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कोई भी HOME SCIENCE का एग्जाम ले लो, ज़रूर आते ही आते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो लेबल्स जितने भी हैं पेज नंबर 354 टू 355 सारे अच्छे से याद करके जाना। सिर्फ लेबल बनाना ही नहीं बल्कि तुम्हें उस लेबल के बारे में भी सब कुछ पता होना चाहिए, ठीक है। ओके, फिर नेक्स्ट पेज नंबर 341 पे दाग धब्बे हटाना, ये भी कर लेना, इंपॉर्टेंट है ये भी काफी ज्यादा। फिर पेज नंबर 343 पे ब्लू बॉक्स में दिया हुआ है सामान्य दाग धब्बे तथा सूती कपड़े से उन्हें हटाने की विधि, जैसे कि चाय का दाग कैसे हटाया जाए, कॉफी स्टेन कैसे हटाया जाए, ब्लड का स्टेन, तो ये जो स्टेन रिमूवल है ये काफी बार आता है एग्जाम में, ठीक है। पेज नंबर 344 गंदगी हटाना, पेज नंबर 356, रेशों की विशेषताएं जो कपड़ों की देखभाल तथा रख रखाव को प्रभावित करती है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाला टॉपिक, तो ये भी टॉपिक ज़रूर करके जाना एग्जाम में। ओके, फिर अध्याय 18 में पेज नंबर 363 पे क्वेश्चन 2 इंपॉर्टेंट है। अध्याय 19 में पेज नंबर 366 पे जो चित्र 1 पूरे पेज में दिया हुआ है वो अच्छे से कर लेना, ठीक है। Okay, so all the best for your exams and इसी के साथ ये वीडियो यहीं पे समाप्त होती है।